Hello friends, welcome to my channel. आज की वीडियो में मैं आपको लेडिज़ पर्स बनाना सिखाऊँगी बहुत ही आसान और सरल तरीके से, और वो भी बचे हुए कपड़े से। तो ये मेरे पास बचा हुआ कपड़ा है, देखिए इस तरीके से आप कोई भी कपड़ा ले सकते हैं जो भी आपके पास हो। तो ये मेरे पास कपड़ा है, तो इसका मैं पर्स बनाऊँगी। तो सबसे पहले आपको इसकी लंबाई और चौड़ाई नाप लेंगे। तो इस तरीके से नौ बाई पाँच इंच का मैंने ये पीस ले लिया है। आप इसमें कम ज़्यादा आप ले सकते हैं। और इस तरीके से ये मैंने दो पीस ले लिए हैं और इसके लिए मैंने फॉर्म का यूज़ किया है। तो इस तरीके से हमें इसके ऊपर रखना है और एक कपड़े को हमें इसके नीचे रखना है। अगर आपके पास फॉर्म नहीं है तो आप प्लास्टिक या कोई मोटा कपड़ा यूज़ कर सकते हैं और बिना फॉर्म के भी बना सकते हैं। तो ये मैंने इसके इसे ज्वाइंट कर लिया है दोनों पे और इसकी कटिंग कर ली है। देखिए इस तरीके से हमें इसे सिल लेना है बीच में फॉर्म डाल के, और एक्स्ट्रा कपड़े को आप काट लें। मैं इसमें साइड से ये कपड़े निकल रहे हैं तो इसको भी मैं काट लेती हूँ इस तरीके से। और इसके बाद हमें ये मैंने डेढ़ इंच की पट्टी काट ली है इस तरीके से। आपको काट लेनी है इस तरीके से। मैंने दो काटनी है तो हम दो काट लेंगे और इसे इस तरीके से सिलाई करेंगे। अब हम ऐसे रख के इसके ऊपर सिलाई कर लेंगे। तो दोनों के ऊपर मैं सिलाई कर लेती हूँ। तो मैंने दोनों में सिलाई कर ली है। अब हमें इसमें निशान लगाना है। तो यहाँ पर हमें एक सेंटर का निशान लगाना है और उसके साइड में दोनों साइड बराबर निशान लगाना है और इसे इस तरीके से इसमें सिलाई कर लेंगे दोनों साइड, यहाँ पर और यहाँ पर। तो ऐसे ही हमें दोनों में ही कर लेना है। दूसरे पीस में भी हमें ऐसे ही करना है। तो देखिए मैंने इसमें सिलाई कर ली है ये। अब हमें एक पट्टी काट लेनी है इस तरीके से स्ट्रिप। ये छोटी है, इसमें मैं ज्वाइंट लगा लूँगी। और इसे हमें किस तरीके से लगाना है, तो इसे हमें यहाँ पर इस तरीके से लगाना है और इसके ऊपर हमें सिलाई कर लेनी है। और सिलाई करने के बाद हम इसे फोल्ड करेंगे। तो मैं आपको इसमें सिलाई लगा के दिखाती हूँ। देखिए मैंने इसमें सिलाई लगा ली है। अब हमें इसे किस तरीके से मोड़ना है, तो हमें इसे इस तरीके से अंदर को इस तरीके से मोड़ के इसमें सिलाई कर लेंगे। तो ऐसे ही हमें दोनों में कर लेना है। दूसरी साइड भी हमें ऐसे ही कर लेना है दोनों में। देखिए मैंने इसमें सिलाई कर ली है।
तो मैंने दोनों में इसमें सिलाई कर ली है। इसमें भी हमें ऐसे ही कर लेना है दोनों में। और अब हम चेन लेंगे और चेन को इस तरीके से इसके ऊपर रख के इसमें सिलाई कर लेंगे बिल्कुल किनारे पर। और ऐसे ही हमें दूसरे को भी रखना है और दूसरी तरफ़ भी सिलाई करनी है। देखिए इस तरीके से दोनों में हमें जोड़ के चेन लगा लेनी है इस तरीके से सिलाई। तो ये मैंने चेन लगा ली है इसमें। अब हम इसे उल्टा करेंगे। इस तरीके से उल्टा करेंगे हम इसे। और दोनों साइड हमें निशान लगाना है इसमें, बिल्कुल किनारे किनारे पर और नीचे भी हमें सिलाई कर लेनी है। तो इसमें मैं सिलाई कर लेती हूँ। मैंने इसमें सिलाई कर ली है। इसके बाद हमें यहाँ किनारे पर एक एक इंच पे निशान लगाना है। एक इंच लंबा और एक इंच चौड़ा। इस तरीके से हम निशान लगा लेंगे दोनों में और इसकी कटिंग कर लेंगे। निशान बिल्कुल बराबर लगाएँ। तो देखिए मैंने निशान लगा लिया है और इसकी कटिंग कर लेते हैं आप। और दूसरी साइड भी ऐसे ही कटिंग कर लेंगे। दोनों तरफ़ हमें जब सिलाई वो कटिंग कर लेंगे हम इनकी तो देखिए हमने दोनों साइड कर लिए कटिंग। तो इसके बाद हमें क्या करना है, इस कपड़े को इस तरीके से रखना है और इसके ऊपर ऐसे में सिलाई करनी है, इस साइड भी और दूसरी साइड भी हमें इसी तरीके से सिलाई करनी है। इस तरीके से हम सिलाई कर लेंगे। मैं आपको सिलाई करके दिखाती हूँ। तो देखिए, ये मैंने सिलाई कर ली है दोनों साइड और अब मैं इसकी चेन से इसे खोल लेती हूँ यहाँ से और अब मैं इसे सीधा करके आप लोगों को दिखाती हूँ कि पर्स कैसे बना है ये। और अगर आपको ये पसंद आए और आपके लिए थोड़ी भी यूज़फुल हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो ये देखिए, बहुत ही सुंदर बैग बनकर तैयार है पर्स, जिसे कि आप मार्केट ले जाने के लिए यूज़ कर सकते हैं। इसे बनाना भी बहुत आसान है और ये बिल्कुल ही घर पर कपड़े से बनाया है मैंने। तो आप भी किसी भी कपड़े से इस तरीके से बैग बनाएँ और इसमें आप मेकअप का सामान रख सकते हैं छोटा मोटा अपना पर्स रख सकते हैं। तो बैग बनाएँ आप और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा।
और वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।